Gujarat विधानसभा चुनावों में Arvind Kejriwal ने बड़ा दांव लगाया था, लेकिन मतदान के बाद एग्जिट पोल से संकेत साफ है कि Arvind Kejriwal का सूपड़ा गुजरात में साफ होने जा रहा है। न तो आम आदमी पार्टी के सीएम फेस Isudan Gadhvi चुनाव जीतने जा रहे हैं और न ही गोपाल इटालिया। मतलब जिनके भरोसे Arvind Kejriwal गुजरात जीतने का दम भर रहे थे, वे सारे के सारे बुरी तरह से चुनाव हारने जा रहे हैं। यही वजह है कि आम आदमी पार्टी के नेता अभी से हार का तर्क गढ़ने लगे हैं। एग्जिट पोल के नतीजों में आम आदमी पार्टी को 2-4 सीटें मिलती जरूर दिख रही हैं, लेकिन जमीनी हकीकत तो ये है कि बीजेपी गुजरात में माधव सिंह सोलंकी के रिकॉर्ड को तोड़ने जा रही है। लगभग 27 साल तक सत्ता में बने रहने के बावजूद रिकॉर्ड तोड़ जीत अपने आप में बड़े मायने रखती है। एग्जिट पोल के नतीजों को इसी वजह से Isudan Gadhvi ने पूरी तरह से खारिज कर दिया। आम आदमी पार्टी का फेस Isudan Gadhvi ने कहा कि एग्जिट पोल के जरिए चुनावी परिणामों का अनुमान लगाना मुश्किल है। उन्होंने कहा कि राज्य में बीजेपी की सरकार नहीं बनेगी। अपनी जीत पर दावा करते हुए गढ़वी ने कहा कि हम पहले चरण में 51 से अधिक सीटें जीतेंगे, जबकि दूसरे चरण में 52 से अधिक सीटें जीतेंगे। एग्जिट पोल गलत साबित होंगे। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि राज्य में बीजेपी की हार होगी। गुजरात के एग्जिट पोल्स का अनुमान है कि बीजेपी 150 से अधिक सीटें जीत सकती है। मतलब ये कि बीजेपी अपने पुराने सभी रिकॉर्ड्स को तोड़ते हुए नए रिकॉर्ड्स बनाएगी। 1985 के गुजरात विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के नेता माधव सिंह सोलंकी के नेतृत्व में कांग्रेस ने गुजरात विधानसभा में 149 सीटें अपने नाम की थीं। यदि ऐसे में इस बार बीजेपी राज्य में 150 सीटें हासिल करती है तो वे अपने पुराने सभी रिकॉर्ड्स को तोड़ेगी, साथ ही कांग्रेस के रिकॉर्ड को भी धराशायी कर देगी। विभिन्न संस्थानों के एग्जिट पोल्स के मुताबिक यदि बीजेपी 150 सीटें हासिल कर लेती है तो इस पार्टी के नाम सबसे ज्यादा सीटें जीतने का रिकॉर्ड दर्ज हो जाएगा। Bureau report, news of India.